Hello guys, welcome to projectswithdigambar. So दोस्तों, आज के इस video से हमारा जो Jarvis है वो बोलना स्टार्ट करेगा। अब तक तो Jarvis ने एक वर्ड भी नहीं बोला, पर आज की इस video से जो है अपना Jarvis बोलने लगेगा। जब भी हम इसे कुछ प्रॉम्प्ट देंगे, मतलब इसे हम कोई भी टेक्स्ट देंगे, तो ये अपना Jarvis जो है उस टेक्स्ट को कन्वर्ट करेगा वॉइस में और हमें वो बोल के बताएगा।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पर गाइज शुरू करने से पहले आज से हम एक नया टास्क करने वाले हैं। टास्क ये है कि आप लोगों को मैं एक Question दूंगा और, और उस Question का answer आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है विथ एक्सप्लेनेशन, ठीक है। सो गाइज आज का हमारा जो Question है वो है what will be the output of this code, यानी कि आपको इस कोड का जो है आउटपुट बताना है। सो, इसका जो answer है वो आपको मैं video के एंड में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सो गाइज अब हम क्या करने वाले हैं, अपने Jarvis के अंदर जो है एक स्पीक नाम का फंक्शन बनाएंगे, जिससे कि अपना जो Jarvis है वो बोलने लगेगा, ठीक है। तो वो बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इस इंजन फोल्डर के अंदर एक फाइल बनाएंगे जिसका नाम होगा command dot P Y, ठीक है। इस फाइल के अंदर जो है हम स्पीक फंक्शन को बनाने वाले हैं, ठीक है। सो वो जो फंक्शन है स्पीक फंक्शन, वो एक लाइब्रेरी यूज़ करता है pyttx, तो वो लाइब्रेरी हमें इंस्टॉल करनी होगी। तो मैं इस लाइब्रेरी की बात कर रहा हूँ pyttx3 2.90, ये जो है ये लेटेस्ट वर्जन है, ठीक है। सो आप इसे कॉपी कर सकते हो यहाँ से पिप इंस्टॉल, और यहाँ पर हम कमांड प्रॉम्प्ट में डालेंगे पिप इंस्टॉल pyttx3 और एंटर कर देंगे। सो अभी ये जो लाइब्रेरी है ये हमारी इंस्टॉल हो चुकी है अपने वर्चुअल एनवायरनमेंट में, ठीक है। सो ये जो वर्चुअल एनवायरनमेंट है ये मैंने अपनी पहली या फिर दूसरी video में बताया है कि कैसे वर्चुअल एनवायरनमेंट को क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ से अब हम शुरू करते हैं अपना कोड को करना, ठीक है। अ, तो सबसे पहले हम डॉक्यूमेंटेशन को देखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो कि यूजर्स में इन्होंने बताया कि इंपोर्ट pyttx3, फिर उसके बाद में एक इंजन नाम का वेरिएबल बनाएंगे, फिर उसके बाद pyttx3 को इनिट करेंगे। तो अभी हम इसे ही कॉपी कर लेते हैं पूरा। इसका आपको एक लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन बताऊंगा, ठीक है। सो, अभी हमने क्या किया, यहाँ पर pyttx3 को इंपोर्ट किया। अभी हमें ये एक फंक्शन के रूप में चाहिए, यानी कि एक फंक्शन चाहिए हमें, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा डेफ और इसे कर देंगे हम स्पीक फंक्शन, और ये जो फंक्शन है ये एक आर्ग्यूमेंट लेगा, सो, ठीक है। हम इसमें एक पैरामीटर देंगे जो कि होगा हमारा टेक्स्ट, और ये जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर हम डालेंगे, ठीक है। यानी कि हमें जो स्पीक करवाना है अपने Jarvis से वो हम यहाँ पर डाल देंगे, ठीक है। सो यहाँ पर डाल दिया मैंने टेक्स्ट। और अभी हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, सबसे पहले pyttx को इनिट कर रहे हैं और उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, इंजन डॉट से, से मतलब क्या, जो भी ये टेक्स्ट है, जो भी हम टेक्स्ट इसे देंगे वो ये स्पीक करेगा। और रन एंड वेट का मतलब कि ये कुछ डिले, मतलब बोल, बोलते वक्त कुछ जो है बीच बीच में स्पेस लेगा, तो ये इसके लिए, ठीक है। तो गाइज़ अभी हम इसे एक बार स्पीक करवा के देखते हैं, ठीक है। तो स्पीक करने के लिए मैं इसे यहाँ पर कॉल करूँगा स्पीक, और इसमें जो है एक टेक्स्ट दूंगा जो कि होगा I love India, ठीक है। सो अभी हम इसे क्या करेंगे, यहाँ से रन करके देखते हैं।
I love India.
तो आप देख सकते हो कि इसने स्पीक किया I love India. तो गाइज इसमें प्रॉब्लम क्या है, बेसिकली जो है ये डिफ़ॉल्ट माइक्रोसॉफ्ट का वॉइस ले रहा है, ठीक है, जो कि है डेविड। बट मुझे आ, कोई अनदर वॉइस चाहिए, जैसे कि मुझे Jarvis का वॉइस पसंद है पर किसी को फ्राइडे का पसंद है, या फिर किसी को जो है या फिर किसी को जो है एडिट का वॉइस पसंद है। तो वो जो हमें करना है वो हम यहाँ से कर सकते हैं, इस इनिट में पास कर सकते हैं। तो इनिट में पास करने के लिए जो है हम सैपी फाइव का यूज़ कर लेंगे। तो हम यहाँ पर डालेंगे सैपी फाइव, मतलब ये माइक्रोसॉफ्ट के जो है सारे वॉइसेस है वो हमें देगा, ठीक है। सो आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आप इनिट, और अभी हमें क्या करना है, सबसे पहले सारे वॉइसेस को लिस्ट डाउन करना है कि हमारे पास कितनी वॉइसेस है अपने सिस्टम में इंस्टॉल हुई, ठीक है। तो उन्हें लेने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक प्रॉपर्टी है इसे हम कॉल करेंगे और इसे हम यहाँ पर डाल देंगे, और इन वॉइसेस को हम क्या करेंगे, यहाँ पर प्रिंट कर लेंगे, ठीक है, प्रिंट वॉइसेस। तो हमें पता चल जाएगा कि हमारे सिस्टम में कितनी वॉइसेस इंस्टॉल है। तो अभी मैंने यहाँ पर Print किया, आप यहाँ पर देख सकते हो टर्मिनल में कि यहाँ पर हमारे पास दो वॉइसेस है, ये फर्स्ट वॉइस और ये जो है ये सेकंड वॉइस है, ठीक है।
I love India.
सो अभी हम क्या करेंगे, हमने तो फर्स्ट वॉइस को यूज़ किया बट हमें सेकंड वॉइस भी यूज़ करनी है। तो इसे यूज़ करने के लिए हम सब आ, क्या करेंगे, यहाँ पर एक फंक्शन लगाएंगे, यानी कि एक प्रॉपर्टी यहाँ पर डिफाइन करेंगे, और वो जो प्रॉपर्टी है वो ये है इंजन डॉट सेट प्रॉपर्टी, और जस्ट हमें वॉइस की आईडी यहाँ पर पास करनी है। सो बेसिकली जो वॉइसेस होती है वो स्टार्ट होती है ज़ीरो से और फिर उसके बाद में one two three okay so जो हमारा पहला डेविड का वॉइस है वो है हमारे पास ज़ीरो पोजीशन पे। तो अभी हमें वन पोजीशन का वॉइस यहाँ पर लेना है, ठीक है। तो वो करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर जस्ट इस प्रॉपर्टी को ऐड कर देंगे। सो यहाँ पर जो है हम पहले अभी एक ब्रैकेट लगा देते हैं, फिर उसके बाद में हम क्या करेंगे, वॉइस वन को यहाँ पर सेट कर दिया मैंने और अब हम इसे प्रिंट करवाएंगे, ठीक है।
I love India.
आप देख सकते हो जो वॉइस है वो चेंज हो गया। अभी अगर आपको फिर से जो है डेविड का वॉइस लेना है तो आप यहाँ पर ज़ीरो कर सकते हो। सेव मैंने किया
I love India.
तो आप देख सकते हो कि जो है डेविड का वॉइस यहाँ पर सेट हो गया। बट अभी प्रॉब्लम क्या है, इसका स्पीच रेट जो है वो बहुत है, ठीक है। तो इसकी वजह से ये हमें समझ नहीं रहा है कि ये क्या बोल रहा है, तो हमें जो है इसका स्पीच रेट भी फिक्स करना होगा। तो स्पीच रेट को फिक्स करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमारे पास जो है रेट फिक्स करने के लिए जो है एक प्रॉपर्टी है, सॉरी ये वॉल्यूम के लिए है, ये है इंजन सेट रेट, ठीक है। सो अभी हम यहाँ पर इसे डाल देते हैं इंजन डॉट सेट प्रॉपर्टी और रेट 125। आप इसे वैरी कर सकते हो 125 या फिर 127 में, ठीक है। सो बेसिकली यहाँ पर जो है गाइज 125 वॉइस रेट है, बट जो स्टैंडर्ड है वो है 174, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जो है 174 वॉइस का रेट रख दूंगा और अब हम इसे स्पीक करवाते हैं।
I love India.
तो आप देख सकते हो कि इसने जो है नॉर्मल वॉइस में इसे स्पीक किया, ठीक है। सो अभी हम यहाँ पर और कुछ एक और प्रॉम्प्ट डाल के देखते हैं, like India is my country, all Indians are my brothers and sisters. So अभी हम इसे प्ले करके देखते हैं।
India is my country, all Indians are my brothers and sisters.
सो आप देख सकते हो कि इसने जो है एकदम परफेक्टली इसे स्पीक किया। सो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। सो गाइज आज के इस क्वेश्चन का जो answer है वो है answer सी फोर, because ये जो फॉरवर्ड स्लैश स्लैश ऑपरेटर है ये जो है ये हमें जो सिर्फ इंटीजर पार्ट देता है, ठीक है। फ्लोटिंग पॉइंट पार्ट को जो है ये स्किप कर देता है। लाइक 4.5 इसका जो है रियल answer है। सो गाइस बेसिकली ये डबल फॉरवर्ड स्लैश ऑपरेटर है, ये हमें जो है रिटर्न करता है एक integer value from floating point value. जैसे कि नाइन को अगर हम डिवाइड करें टू से तो उसका जो answer आता है वो होता है 4.5। बट ये जो ऑपरेटर हमने लगाया है इस, इसकी वजह से ये हमें जो है डिवीजन करके रिटर्न करेगा सिर्फ 4 और स्किप कर देगा 5 को, ठीक है। सो गाइस आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, ठीक है। Have a good day.